दोस्तों स्वागत है आपका हमारे verma digital क्लास में, जिसमें हम आप लोग के लिए लेके आते हैं कंप्यूटर से रिलेटेड ढेर सारे प्रश्न, जो कि आप लोग के कंप्यूटर से रिलेटेड एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं वो सारे प्रश्न। ठीक है, आज का जो हमारा प्रैक्टिस सेट है वह है प्रैक्टिस सेट नंबर 20। ठीक है, देखते हैं सेट 20 से किस तरह के प्रश्न आप लोग के एग्जाम के दृष्टिकोण से बनते हैं और उन सारे प्रश्नों पर हम लोग चर्चा करेंगे। ठीक है, आज का हमारा जो पहला प्रश्न है वह कह रहा है कि यदि किसी मौजूद डॉक्यूमेंट को किसी दूसरे नाम से सेव करना है हो तो क्या करना चाहिए? तो उसके लिए सेव एज कमांड का प्रयोग करना चाहिए। ठीक है, ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि दशमलव संख्या प्रणाली का आधार कितना होता है? तो दशमलव संख्या प्रणाली का आधार जो है वह दस होता है। ठीक है, हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि प्रोग्राम में त्रुटि सही करने को क्या कहते हैं? तो प्रोग्राम में त्रुटि सही करने को हम लोग डिबगिंग कहते हैं। ठीक है, हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि सिस्टम के डैश में प्रोग्राम या इंस्ट्रक्शन शामिल होते हैं। तो सिस्टम के इंटरप्रेटिंग में प्रोग्राम या इंस्ट्रक्शन शामिल होते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर चार हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है एलसीडी का पूरा नाम क्या है? तो एलसीडी का पूरा नाम है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। ठीक है, ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि विश्व का प्रथम कंप्यूटर नेटवर्क कौन सा है? तो विश्व का प्रथम कंप्यूटर नेटवर्क जो है वह है अर्पानेट। ठीक है, ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि इनमें कौन कंप्यूटर का आवश्यक भाग नहीं है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें पहला प्रिंटर है, दूसरा हार्ड डिस्क है, तीसरा मोडेम है, चौथा जिप ड्राइव है, पांचवा उपरोक्त सभी है। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन नंबर एक जो है प्रिंटर, वो राइट आंसर हो जाएगा। कंप्यूटर का आवश्यक भाग नहीं है प्रिंटर। ठीक है, चलिए हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि संख्याओं और सांख्यिकी की गणनाएं करने के लिए सबसे उपयुक्त सॉफ्टवेयर निम्न में से कौन सा होगा? तो वह होगा स्प्रेडशीट। ठीक है, ऑप्शन नंबर चार हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि किसी भी वर्ड डॉक्यूमेंट का बैकग्राउंड, ठीक है, किसी भी रंग का हो सकता है जिसे आप चुनें। ठीक है, हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि एक कॉलम में टेक्स्ट सामान्यतः किस तरह अलाइन होता है? तो एक कॉलम में टेक्स्ट सामान्यतः लेफ्ट अलाइन होता है। ठीक है, हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि डाटा फाइल्स के बैकअप से निम्न में से किसके बचाव में सहायता मिलती है? तो डाटा फाइल्स के बैकअप में से जो है डाटा के लॉस होने से बचाव में सहायता मिलती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर चार हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, हमारा जो है अगला प्रश्न कह रहा है कि पेज प्रिंट मो पेज प्रीव्यू मोड में डैश, ठीक है, तो पेज प्रिंट प्रीव्यू मोड में आप अपने डॉक्यूमेंट के सभी पेज देख सकते हैं, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि फाइल एक्सटेंशन किस लिए इस्तेमाल होते हैं, तो फाइल एक्सटेंशन जो है वह फाइल टाइप को आइडेंटिफाई करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि डैश को कंप्यूटर द्वारा सूचना में प्रोसेस किया जाता है, तो डाटा को जो है कंप्यूटर द्वारा सूचना में प्रोसेस किया जाता है, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि सबसे सामान्य प्रकार की स्टोरेज डिवाइसेस हैं, तो ऑप्टिकल जो है सबसे सामान्य प्रकार के स्टोरेज डिवाइसेस हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि एक ऐसी डिवाइस जो किसी कागज़ पर पेंसिल या पेन के चिन्हों की उपस्थिति को जांचती है क्या कहलाती है, तो वह ऑप्टिकल मार्क रीडर कहलाती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि पत्र लिखने जैसे कार्य करने के लिए प्रयुक्त सॉफ्टवेयर के प्रकार को डैश कहते हैं, तो उसको हम लोग एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर तीन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि ई आर डायग्राम में एक एंटिटी को डैश के द्वारा दर्शाया जाता है, तो ई आर डायग्राम में एक एंटिटी को आयताकार बॉक्स के द्वारा दर्शाया जाता है, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि वो किसी डायरेक्टरी को हटाने के लिए कौन सा आदेश दिया जाता है, तो किसी डायरेक्टरी को हटाने के लिए हम लोग आर डी कमांड का उपयोग करते हैं, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि एक प्रिंटर को दो अलग-अलग कंप्यूटरों के साथ जोड़ने वाला उपकरण क्या कहलाता है, तो एक प्रिंटर को दो अलग-अलग कंप्यूटरों के साथ जोड़ने वाला उपकरण जो है वह केबल कहलाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर तीन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि अनुदेशों का सेट जो कंप्यूटर को क्या करना यह बताता है उसे प्रोग्राम कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि आपको ऐसी कोई ईमेल प्राप्त होती है जिसे आप नहीं जानते हैं, आपको क्या करना चाहिए? बिना खोले इसे मिटा देना चाहिए, ठीक है, यानी डिलीट कर देना चाहिए उसको, नहीं तो वायरस फैल जाता है, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा सीधे हैंडल नहीं किए जाने वाले अधिकांश कार्य निम्नलिखित में से कौन सा हैंडल कर सकते हैं, तो वह है यूटिलिटीज, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि एम एस एक्सेस में एक टेबल बनाने के लिए जो है टेबल टेम्पलेट का उपयोग कर टेबल बनाई जा सकती है। आपको एक टेबल में कम से कम एक प्राइमरी कुंजी को अनुमति देनी होगी। टेबल बनाने से पूर्व आपको एक डाटा तैयार करना होगा, ठीक है। तो उपरोक्त सभी यानी ऑप्शन नंबर चार जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि डिफ़ॉल्ट रूप से कोई तारीख एक्सेल में किस फॉर्मेट में प्रविष्ट की जाती है? तो डिफ़ॉल्ट रूप से कोई तारीख जो है एक्सेल में महीना, दिन और ईयर के फॉर्मेट में प्रविष्ट की जाती है, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि आपके कंप्यूटर में निम्नलिखित में से कौन सा मेमोरी को दर्शाता है? तो रैम जो है वह मेमोरी को दर्शाता है, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि माइक्रो प्रोग्राम क्या है? तो माइक्रो प्रोग्राम जो है वह मध्य स्तर भाषा में लिखा गया प्रोग्राम है, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्न में से कौन सी कुंजी नल वैल्यू स्वीकार करती है? तो प्राइमरी कुंजी जो है वह नल वैल्यू स्वीकार नहीं करती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि मॉनिटर में डिस्प्ले आकार को कैसे मापा जाता है? तो मॉनिटर में डिस्प्ले आकार को डायगोनली माना मापा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर पाँच हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न जो है वह कह रहा है कि एक्सेल में डिफ़ॉल्ट व्यू डैश होता है, तो एक्सेल में डिफ़ॉल्ट व्यू नॉर्मल होता है, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि आप अधिक जानकारी देकर सर्च को डैश कर सकते हैं, इससे सर्च इंजन छोटे अधिक उपयोगी परिणाम समूह का प्रयोग कर सके, तो वह है रिफाइन, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट वाली थिन प्लेट या बोर्ड को डैश कहते हैं, तो उसको हम लोग सर्किट बोर्ड कहते हैं, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि टीवी में सिग्नल भेजने के लिए किस संचार मीडिया का प्रयोग किया जाता है? तो टीवी में सिग्नल भेजने के लिए हम लोग सैटेलाइट संचार मीडिया का प्रयोग करते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि माउस के दो मानकों, ठीक है, दो मानकों मानक बटनों के बीच स्थित व्हील का क्या प्रयोग होता है? तो माउस के दो मानकों मानक बटनों के बीच स्थित व्हील का प्रयोग जो है वह है स्क्रॉल करना, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि किसी नेटवर्क पर ऑनलाइन लिखित वार्तालाप को क्या कहा जाता है? तो किसी नेटवर्क पर लिखित ऑनलाइन वार्तालाप को हम लोग चैटिंग कहते हैं, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि किसी टोपोलॉजी के प्रत्येक कंप्यूटर नोड को और क्या कहा जाता है? तो उसे हम लोग लिंक स्टेशन कहते हैं, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि वाई मैक्स सिस्टम आवासीय तथा इंटरप्राइजेज ग्राहकों को इंटरनेट की सेवाएं प्रदान करता है, इसका पूर्ण रूप क्या है? तो इसका पूर्ण रूप है world wide interoperability for microwave access, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि कंप्यूटर को शट डाउन करने का प्रयास किसके अंतर्गत होता है? तो कंप्यूटर को शट डाउन करने का प्रयास जो है वह टर्न ऑफ के अंतर्गत होता है। ऑप्शन नंबर पाँच हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि होम ग्रुप्स के माध्यम से नेटवर्किंग में सुधार किए सुधार किस विंडोज़ में किया गया? तो वह है विंडोज़ सेवन में, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि कितने किलोबाइट से एक मेगाबाइट बनता है? तो दो सौ चौबीस किलोबाइट से एक मेगाबाइट बनता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कंपाइलर के बारे में सत्य नहीं है, ठीक है। तो सभी सोर्स प्रोग्राम का मशीन की भाषा के प्रोग्राम में अनुवाद करता है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि कोएक्सियल केबल के माध्यम से इंटरनेट की सुविधा को उपलब्ध कराने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो उसे हम लोग केबल मॉडेम बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि रेडियो तरंगे किस दिशा में प्रवाहित होती है? तो रेडियो तरंगे जो है वह ओमनी डायरेक्शनल दिशा में प्रवाहित होती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन है? तो निम्नलिखित में से जो है याहू जो है वह सर्च इंजन है, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि वर्ड डॉक्यूमेंट में पेज ब्रेक इंसर्ट करने के लिए निम्न विकल्प को प्रयोग किया जाएगा। तो उसमें इंसर्ट एंड ब्रेक विकल्प को प्रयोग किया जाएगा, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि उस फाइल को क्या कहते हैं जो ईमेल से जुड़ी होती है, ईमेल करने वाली को भेजी जाती है, उसे हम लोग अटैचमेंट बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि इंटरनेट से संबंधित शब्द होस्ट का क्या अर्थ है? तो इंटरनेट से संबंधित शब्द होस्ट का अर्थ होता है वह कंप्यूटर जो इंटरनेट से जुड़ा हो, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि सूचना को गुप्त तरीके से लिखने की तकनीक को क्या कहा जाता है? तो सूचना को गुप्त तरीके से लिखने की तकनीक को क्रिप्टोग्राफी बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर तीन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि हेक्साडेसिमल संख्या नाइन ए बाइनरी में किसके बराबर है? तो हमारा ऑप्शन नंबर एक जो है वो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्न में कौन सी लैपटॉप कंप्यूटर से बनी हुई पॉइंटिंग डिवाइस नहीं हो सकती? तो वह है माउस, ठीक है। माउस जो है वह पॉइंटिंग डिवाइस नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर एक हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के पचास महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आप लोग के एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में, जो हम देखेंगे वह रहेगा हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर उन्नीस इक्कीस रहेगा, ठीक है। प्रैक्टिस सेट इक्कीस में देखेंगे किस तरह के प्रश्न आप लोग के एग्जाम के दृष्टिकोण से बनते हैं और उन सारे प्रश्नों पर हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।